नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस महत्वपूर्ण सेशन में हम आपके सामने चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरीज़ के बारे में। आज के इस सेशन में चर्चा करेंगे कि यूनियन टेरिटरीज़ यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किस प्रकार होता है, किस तरह से ये जो है नॉर्मल जो स्टेट्स होते हैं इंडिया के अंदर उनसे भिन्न होते हैं, ये इनके न्याय क्षेत्र या फिर इनके न्यायालय कौन-कौन से हैं, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछे जाते हैं। इनका प्रशासन किस प्रकार अधिकारियों द्वारा किया जाता है या राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, और साथ ही साथ Delhi जो एक केंद्र शासित प्रदेश है उसके लिए जो अलग प्रावधान है उनके बारे में चर्चा करेंगे, और साथ ही साथ इनके प्रशासन से संबंधित जो समितियां होती हैं जो कि इनके डिसीजंस लेने में अहम भूमिका निभाती हैं उनके बारे में आज इस सेशन में हम चर्चा करेंगे। बने रहिए लास्ट तक वीडियो में हमारे साथ, जिससे कि आपको इस टॉपिक को कंप्लीट जानने में सब मदद मिल सके। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो साथियों, अगर चर्चा की जाए कि देश के अंदर किस प्रकार के हमारे क्षेत्रों की श्रेणियां संविधान के द्वारा दर्शाई गई हैं, तो उनकी अगर चर्चा करते हैं तो संविधान के अनुच्छेद एक के अंदर, भारत का जो संविधान का अनुच्छेद एक है उसके अंदर अगर चर्चा की जाए तो भारत को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। भारत का जितना भी भूभाग क्षेत्र है उसको तीन श्रेणियों में बांटा गया है, प्रशासन की और भूभागीय दृष्टि से, प्रशासनिक दृष्टि से इसको तीन क्षेत्रों में बांटा गया है। सबसे पहले तो वो है राज्य क्षेत्र, जिनको कि हम स्टेट्स के नाम से जानते हैं। भारत, जैसे कि आपने देखा कि राज्यों का एक संघ है, तो राज्य जितने भी राज्य हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश, बिहार, केरल, तम-, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, ये सारे के सारे उत्तर प्रदेश के राज्य हैं। इन ये जो है राज्य क्षेत्र। सबसे पहला डिवीज़न इस तरह से किया गया है। और दूसरा है केंद्र शासित प्रदेश, मतलब ऐसे शासित ऐसे प्रदेश जिनका शासन केंद्र सरकार के हाथ में होगा, वो केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर जाने जाते हैं। और तीसरा जो डिवाइ-, डिवीज़न किया गया है, ऐसे क्षेत्र जो भारत द्वारा किसी समय अर्जित किए जाएंगे, यानी कि ये अर्जित क्षेत्र होंगे हमारे। कि मान के चलिए फॉर एग्जांपल भारत का किसी अपने पड़ोसी देश से युद्ध हो जाता है, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान से युद्ध हो जाता है और कल को जो है भारत इस्लामाबाद के ऊपर कब्जा कर लेता है, तो भारत चाहे तो उस कब्जा किए हुए क्षेत्र को, अ, अर्जित क्षेत्र का दर्जा दे सकता है। वर्तमान में हमारे देश के अंदर अट्ठाईस राज्य हैं, अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। दोस्तों यहाँ आठ मिसिंग हो गया है, तो यहाँ देश के अंदर हमारे फिलहाल आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी चर्चा विस्तार से आगे की गई है, लेकिन कोई भी अर्जित राज्य हमारे देश के अंदर अभी तक नहीं है। सभी भारत राज्य की संघीय, भारत की संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं। जितने भी राज्यों की यहाँ बात हो रही है, सभी राज्य जो हैं वो भारत की संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं। संघीय व्यवस्था की अगर बात की जाए तो संघीय व्यवस्था मतलब केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीचों में जो शक्तियों का बंटवारा होता है उनको जो है संघीय व्यवस्था के तौर पर जाना जाता है। तीन तरह की सूचियां होती हैं, संघ सूची, राज्य सूची और केंद्र सूची। जैसा कि हमने पहले ही वीडियोस में चर्चा की है, तो संघ सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार जो है वो, अ, केंद्र सरकार का होता है, संसद द्वारा उस पर कानून बनाए जाते हैं। राज्य सूची के विषयों पर राज्य कानून बना सकता है।
और कुछ विशेष स्थितियाँ स्थितियाँ ऐसी होती हैं जहाँ उनका कंट्रोल केंद्र के हाथ में जाता है। और तीसरी एक समवर्ती सूची होती है जिसके ऊपर दोनों ही केंद्र और राज्य अपने कानून बना सकते हैं। तो उन सूचियों के माध्यम से ये व्यवस्था की गई है। तो राज्यों की यहाँ हमने बात की कि भारत के जितने भी राज्य हैं वो संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं। केंद्र शासित जो केंद्र के साथ शक्ति के विभाजन के सहभागी हैं, जितने भी राज्य होंगे हमारे वो सारे के सारे केंद्र सरकार के साथ शक्तियाँ साझा करेंगे। दूसरी तरफ अगर केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो केंद्र शासित प्रदेश वह क्षेत्र हैं जो केंद्र सरकार के सीधे नियंत्रण में होते हैं, इसलिए ऐसे प्रदेश को केंद्र शासित क्षेत्र भी कहते हैं। यह क्षेत्र संघीय प्रणाली से अलग होते हैं। ये ये क्षेत्र जो है संघीय प्रणाली के अंतर्गत नहीं आते, ये जो है केंद्र के साथ शक्तियाँ साझा नहीं करते हैं, बल्कि पूरी तरह से केंद्र के द्वारा ही इनको चलाया जाता है। उम्मीद है आपको केंद्र शासित प्रदेशों की इतनी अवधारणा समझ में आई हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर कीजिए। आइए अब चर्चा करते हैं कि हमारे देश के अंदर केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किस प्रकार हुआ था, किस प्रकार से केंद्र शासित प्रदेश अस्तित्व में आए थे। 1874 की बात अगर की जाए तो 1874 मतलब हमारी आज़ादी से पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ, यहाँ 1874 की बात हो रही है। तो 1874 में अंग्रेज़ों का जब शासन हुआ करता था तब कुछ अनुसूचित जिले बनाए गए, अनुसूचित जिलों का गठन किया गया। बाद में इन्हें मुख्य आयुक्त क्षेत्र यानी कि चीफ कमिश्नर्स एरिया के नाम से जाना जाने लगा। जो अनुसूचित जिले बनाए गए थे उन्हीं को चीफ कमिश्नर्स एरिया के नाम से जाने जाने लगा। उसके बाद 1956 में हमारा देश जब आज़ाद हुआ उसके बाद सातवां संविधान संशोधन अधिनियम आया। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956, इसके द्वारा क्या हुआ, राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत इन्हें केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में गठित किया गया। तो 1956 में ये केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर सामने आए और उसके बाद धीरे-धीरे कुछ केंद्र शासित प्रदेशों को पूरी तरह से राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो जब शुरुआत की स्थिति उसकी बात करें तो हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा शुरुआत में जो है ये सारे के सारे केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन बाद में इन्हें इन्हें जो है पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया है। पूर्ण राज्य में और केंद्र शासित प्रदेश के अंदर जो अंतर है वो आपको स्पष्ट हो गया होगा कि केंद्र शासित प्रदेश जो है वो पूरी तरह से केंद्र के नियंत्रण में आते हैं और पूर्ण राज्य जो होते हैं वो केंद्र के साथ शक्तियों का विभाजन साझा करते हैं। दूसरी ओर अगर बात की जाए तो पुर्तगालियों से आए गए क्षेत्र जो थे, हमने जो है पुर्तगालियों से कौन-कौन से क्षेत्र लिए थे, गोवा, दमन दीव और दादरा और नगर हवेली तथा फ्रांसी फ्रांसीसियों से लिया गया क्षेत्र जो Pudhucherry है वो केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए और गोवा जो है वो पूर्ण राज्य बन चुका है। बाकी अभी जो है सारे के सारे ये अदर्स ये जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो उम्मीद है आपको ये गठन के संबंध में इतिहास जो है इसका पता चला होगा। आगे चर्चा करते हैं कि वर्तमान में हमारे देश के अंदर कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो वर्तमान में हमारे देश के अंदर आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। उनमें से पहला केंद्र शासित प्रदेश की बात करें Andman एवं nicobar द्वीप समूह, इसका गठन जो है 1956 में हुआ था।
उन्नीस सौ छप्पन में ही इनकी शुरुआत हुई थी, जो कि किससे, सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, यहाँ हमने चर्चा की थी। तो उन्नीस सौ छप्पन में जो बना वो था हमारा सबसे पहला Andman एवं nicobar द्वीप समूह, उन्नीस सौ छप्पन में इसका गठन हुआ। अगली चर्चा करें Delhi. Delhi का गठन भी उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था और उन्नीस सौ बानवे के बाद इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा मिला। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi का इसको दर्जा प्राप्त हुआ। और आगे हम Delhi के विशेष स्थान के बारे में भी चर्चा करेंगे। अगला जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है वो है Lakshdweep. ये भी उन्नीस सौ छप्पन में ही बना था और उन्नीस सौ तिहत्तर तक इसके जो अन्य नाम थे वो कौन-कौन से थे? लकाद्वीप इसको बोला जाता था, मिनिकाय एवं अमिनदीवी नाम से इसको जाना जाता था। लकाद्वीप, मिनिकाय एवं अमनदीवी। उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद इसका नाम परिवर्तन करके इसको Lakshdweep कर दिया गया। उम्मीद है आपको यहाँ तक बात समझ में आई होगी। आगे चर्चा करें चौथे हमारे केंद्र शासित प्रदेश की, तो वो है dadra और nagar haveli, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी, और दमन व दीव। अब यहाँ चौथे पॉइंट की अगर बात करें हम ध्यान से अगर इसको देखा जाए तो चौथा पॉइंट जो है ये दो हज़ार बीस के अंदर dadra एवं nagar haveli और दमन और दीव को दोनों को मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। कब बनाई गई है? दो हज़ार बीस की, बीस में। आगे हम मैप के माध्यम से इनकी स्थितियों को भी देखेंगे। तो dadra और nagar haveli और दमन और दीव जो थे वो एक ही केंद्र शासित प्रदेश हैं अब, और जो कि अलग-अलग इनका अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ इकसठ में dadra और nagar haveli बना था और उन्नीस सौ बासठ में दमन और दीव अलग बना था, और दो हज़ार बीस में इनको मिलाकर एक ही केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया है। अगले पांचवें की बात करें तो Pudhucherry की बात करते हैं, जिसका गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। दो हज़ार छह तक इसको पौंडीचेरी नाम से जाना जाता था। पौंडीचेरी और Pudhucherry में आज भी काफ़ी लोगों को बहुत सारा कन्फ्यूज़न होता है कि ये दोनों क्षेत्र अलग-अलग है क्या। तो जो पौंडीचेरी है उसी का नाम दो हज़ार छह में परिवर्तित करके उसको Pudhucherry नाम दे दिया गया। अगली बात करते हैं Chandigarh की। Chandigarh जो है उसका गठन उन्नीस सौ छियासठ में केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर हुआ था और दो हज़ार उन्नीस के अंदर Jammu और kashmir और Laddakh ये दोनों के दोनों दो हज़ार उन्नीस में बनाए गए थे। सबसे नवीनतम जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं वो हमारे Jammu kashmir और Laddakh हैं। नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश Jammu kashmir और Laddakh दो हज़ार उन्नीस में इनका गठन किया गया था। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। Jammu kashmir जो है एक पूरा राज्य हुआ करता था पहले, जिसके Laddakh जो है इसका एक पार्ट हुआ करता था Jammu और kashmir का, लेकिन अब Jammu kashmir अलग केंद्र शासित प्रदेश हो गया है और Laddakh अलग केंद्र शासित प्रदेश हो गया है। आइए मैप में चर्चा करते हैं एक बार कि इनकी स्थितियां कहाँ कहाँ हैं, आठों हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं। इस मैप को भारत का नक्शा है ये, जिसके अंदर Union Terretories of India दिखाई गई हैं, और इसको जूम करके अगर हम देखें तो सबसे ऊपर हमें भारत के उत्तर की साइड में जो देखने को मिलते हैं, सबसे पहले ऊपर से अगर हम शुरुआत करें तो हम देख पाते हैं यहाँ पर सबसे पहले ये Laddakh हमें सबसे ऊपर राज्य हमारा केंद्र शासित प्रदेश दिखाई दे रहा है, तो ये Laddakh है। Laddakh के जस्ट नीचे ये Jammu and kashmir, ये दोनों नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए हैं। इसके बाद पंजाब और हरियाणा के बॉर्डर, पंजाब और हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर पर ये Chandigarh हमें दिखाई दे रहा है। तो Chandigarh भी हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है और Delhi जो है सबको पता है हमारे देश की राजधानी, ये Delhi जो है ये भी एक केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये नॉर्थ में हमने कितने चार केंद्र शासित प्रदेशों को देखा। अब चलते हैं इसी मैप की साउथ की तरफ कि दक्षिण की तरफ कौन-कौन से हैं। तो यहाँ हम सबसे पहले गुजरात क्षेत्र की बात करें, गुजरात के पास, ये गुजरात के एरिया ना होकर ये बिल्कुल अलग केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनको गुजरात ना समझा जाए बिल्कुल। ये जो पॉइंट हम देख रहे हैं ये है दादरा एवं नगर हवेली, और यहाँ दमन और दीव यहाँ दिखाई पड़ते हैं। दादरा एवं नगर हवेली यहाँ, दमन और दीव यहाँ पर। ये दोनों पहले अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, लेकिन 2020 के अंदर इन दोनों को 2020 के अंदर इन दोनों को मिलाकर एक ही केंद्र शासित प्रदेश बना बना दिया गया। अब ये दादरा एंड नगर हवेली और दमन और दीव के नाम से जाने जाते हैं। ये एक ही केंद्र शासित प्रदेश है। इनकी स्थितियां आप देख सकते हैं, दादरा और नगर हवेली इधर है और दमन और दीव इधर आते हैं। आइए आगे चर्चा करें करें नीचे जो हमारे और केंद्र शासित प्रदेश हैं इनकी अगर बात करें। अब बात करते हैं हम Lakshdweep की। तो Lakshdweep यहाँ पर ये एक द्वीप समूह है, इसकी राजधानी करवेती है, ये आप देख सकते हैं। ये पूरा का पूरा जो एरिया है वो Lakshdweep द्वीप समूह का है। इसके बाद हम बात करें अगले हमारे केंद्र शासित प्रदेश की, तो वो है पौंडीचेरी या फिर Pudhucherry के नाम से इसको जानते हैं। तो Pudhucherry जो है वो कोई एक जगह पर नहीं है, चार अलग-अलग जगह पर Pudhucherry का शासन चलता है, मतलब चार अलग-अलग जगह पर। तो यहाँ जो हम देख रहे हैं यनम नाम से एक जगह है, वो भी Pudhucherry के अंदर आती है। Pudhucherry, Pudhucherry केंद्र शासित प्रदेश के अंदर यनम आता है। यहाँ पर खुद Pudhucherry है। और इसके नीचे अगर बात करें Pudhucherry के जस्ट नीचे हम देख सकते हैं कराईकल। कराईकल भी Pudhucherry के अंतर्गत आता है। और यहाँ हम माहे देखें, जो पूर्वी तट पर हमने देखे यनम, Pudhucherry और कराईकल, और पश्चिमी तट पर अगर हम देखें तो माहे जो है वो भी Pudhucherry का ही एक पार्ट है। ये चारों के चारों क्षेत्र मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश का निर्माण करते हैं जिसका नाम है Pudhucherry। उम्मीद है आपको यहाँ तक बात समझ में आई होगी। पुडु और Pudhucherry के बाद अगर चर्चा करें तो यहाँ हमें देखने को मिलते हैं हमारे Andman and nicobar islands. Andman और nicobar द्वीप समूह जो हैं इनकी राजधानी जो है पोर्ट ब्लेयर है और ये भी हमारा एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसका 1956 के अंदर गठन हुआ था। जैसा कि हमने अभी पहले बात की, हमने इन सारे के सारे केंद्र शासित प्रदेशों के गठन से संबंधित चर्चा पहले ही की है। उम्मीद है आपको दोस्तों यहाँ तक की बात पूरी तरह समझ में आई होगी। आगे चर्चा करते हैं सीधे-सीधे Jammu और kashmir के बारे में, जो कि हमारा नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश है। नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो 2019 में जम्मू एवं कश्मीर पुनर्गठन, पुनर्गठन विधेयक 2019, किस विधेयक के तहत इसको अलग किया गया था? तो जम्मू एवं कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 के द्वारा जम्मू एवं कश्मीर राज्य को दो अलग क्षेत्रों में बांटा गया। एक हो गया क्षेत्र जम्मू एंड कश्मीर क्षेत्र और दूसरा हो गया Laddakh क्षेत्र, जो कि हमने मैप में अभी देखा था। इनको अलग करने के निम्न कारण सरकार के द्वारा बताए गए थे।
Laddakh संभाग विशाल क्षेत्रफल, Laddakh जो है वो काफ़ी विशाल क्षेत्रफल वाला है, लेकिन विरल जनसंख्या वाला, विरल मतलब बहुत ही ज़्यादा कम जनसंख्या वाला, जहाँ लोग बहुत दूर दूर बसते हैं, ऐसी जनसंख्या वाला और कठिन भूभाग वाला, मतलब यहाँ का टेरेन जो है वो काफ़ी उबड़ खाबड़ वाला देखने को मिलता है, काफ़ी पहाड़ पत्थर। और साथ ही आपको बता दिया जाए कि Laddakh के अंदर एक मरुस्थल भी है, जिसको कि भारत का शीत मरुस्थल या शुष्क मरुस्थल बोला जाता है। तो बहुत ज़्यादा कठिन भूभाग वाला क्षेत्र है ये। Laddakh के लोगों की पुरानी मांग थी कि उसे संघीय क्षेत्र का दर्जा दिया जाए, जिससे कि अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति वो कर सके। Laddakh क्षेत्र की कोई विधायिका नहीं होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Laddakh की कोई भी विधायिका नहीं होगी। विधायिका से यहाँ तात्पर्य है कि इसकी अपनी कोई भी विधानसभा इस क्षेत्र के अंदर नहीं होगी। Laddakh की उम्मीद है Laddakh का पॉइंट आपको समझ में आया होगा। जब ये Jammu kashmir और Laddakh दोनों एक राज्य हुआ करते थे, तब अक्सर देखने को मिलता था कि Jammu kashmir में ही विकास कार्य ज़्यादा हुआ करते थे और Laddakh के अंदर विकास कार्य नहीं पहुंच पाते थे। तो इसको कहीं ना कहीं विकास से दूरी हमेशा मिली और लोगों की लगातार मांग भी रही थी कि Laddakh को जो है अलग क्षेत्र बना दिया जाए, तो ऐसा ही किया गया। अगली बात करते हैं Jammu और kashmir की। आंतरिक सुरक्षा वातावरण को ध्यान में रखते हुए जम्मू एवं कश्मीर में राज्य सीमा पार से प्रायोजित आतंकवाद। Jammu और kashmir की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है आतंकवाद, और वो भी हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान जो है वहाँ से आतंकवादी घुसपैठी आकर लगातार हमले वगैरह करते हैं। तो आंतरिक सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, जिससे कि इसका कंट्रोल जो है पूरी तरह से केंद्र के हाथ में आ सके और डिफेंस की जो कार्रवाइयाँ हैं वो क्षेत्र के अंदर पूरी तरह से सक्रिय रूप से हो सकें, तो प्रायोजित आतंकवाद के कारण Jammu kashmir संघीय क्षेत्र का गठन किया जा रहा है। जम्मू और कश्मीर क्षेत्र की विधायिका होगी, मतलब यहाँ पर अपनी विधानसभा Jammu kashmir की होगी। उम्मीद है Jammu kashmir का गठन, इसकी जो कारण जो सरकार के द्वारा बताए गए हैं वो समझ में आए होंगे, और Laddakh क्षेत्र की विधायिका नहीं होगी, Jammu kashmir क्षेत्र की अपनी विधायिका होगी। Jammu और kashmir की चर्चा के बाद आइए सीधे चर्चा करते हैं प्रशासन के बारे में कि केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन किस प्रकार से किया जाता है। संविधान के भाग आठ के अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से लेकर दो सौ इकतालीस में केंद्र शासित प्रदेशों के संबंध में उपबंध हैं। मतलब संविधान में अगर हम देखना चाहें केंद्र शासित प्रदेशों को तो वो कहाँ मिलेंगे? भाग आठ में अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से लेकर दो सौ इकतालीस तक अनुच्छेद हैं केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। प्रत्येक केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा संचालित होता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। इनका जो प्रशासन है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, जो एक प्रशासक के माध्यम से किया जाता है। मतलब राष्ट्रपति जो हैं एक प्रशासक को, अपने एजेंट को वहां पर भेजते हैं क्षेत्र के अंदर और उनके द्वारा प्रशासन होता है। प्रशासक जो होते हैं, यहाँ चर्चा करें, प्रशासक राष्ट्रपति का एजेंट या अभिकर्ता होता है, ना कि राज्यपाल की तरह राज्य प्रमुख। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
कि केंद्र शासित प्रदेश के जो प्रशासक होते हैं वो उनकी हैसियत एक राज्य के राज्यपाल की तरह नहीं होती। हालांकि राज्यपाल भी राष्ट्रपति द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं किसी राज्य के अंदर, लेकिन वो राज्य के प्रशासनिक प्रमुख के तौर पर उनका पद देखा जाता है। बल्कि यहाँ पर अगर देखा जाए केंद्र शासित प्रदेश के मामले में तो यहाँ के जो प्रशासक होते हैं, जो भी यहाँ के प्रशासक होते हैं, वो राज्यपाल यहाँ के ना होकर सिर्फ एक राष्ट्रपति के एजेंट के तौर पर काम करते हैं। आइए आगे चर्चा करते हैं इनके पद नाम किस प्रकार होते हैं, इनके जो पद नाम दिए जाते हैं वो किस प्रकार दिए जाते हैं। इनके पदनाम एक तो उपराज्यपाल इनको बनाया जा सकता है, जिनको कि लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी के नाम से जाना जाता है। Delhi के अंदर हमने कई बार एलजी का नाम सुना था। अथवा मुख्य आयुक्त, मुख्य आयुक्त चीफ कमिश्नर भी बनाए जा सकते हैं, और या फिर प्रशासक या फिर एडमिनिस्ट्रेटर। इन तीन नामों से केंद्र शासित प्रदेशों के अध्यक्ष जो प्रशासक होते हैं उनको संबोधित किया जा सकता है। इनमें से कुछ भी बनाया जा सकता है उनको ज़रूरत के अकॉर्डिंग। Pudhucherry उन्नीस Delhi उन्नीस सौ बानवे और जम्मू कश्मीर में विधानसभा गठित की गई। Pudhucherry में उन्नीस में, Delhi में उन्नीस सौ बानवे में और जम्मू कश्मीर के अंदर विधानसभा, जब जम्मू कश्मीर तो पहले राज्य ही हुआ करता था, तो जब ये केंद्र शासित बनाए गए, प्रदेश बनाए गए, तो Laddakh में विधायिका नहीं थी, लेकिन जम्मू कश्मीर के अंदर जो यहाँ की विधानसभा थी उसको जैसे का तैसा रहने दिया और यहाँ पर विधायिका की व्यवस्था की गई। तो हमारे देश के अंदर तीन केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनकी अपनी विधायिकाएँ हैं। Pudhucherry जहाँ उन्नीस में बनी, Delhi उन्नीस सौ बानवे और जम्मू कश्मीर में विधानसभा गठित की गई और मंत्रिमंडल जो है इनका मुख्यमंत्री के अधीन कर गया, कर दिया गया। इन तीनों जगह पर मुख्यमंत्री होते हैं। शेष केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरह की व्यवस्था नहीं है प्रशासन के मामले में। आइए आगे चर्चा करते हैं प्रशासन से संबंधित ही। संसद केंद्र शासित प्रदेशों के लिए तीन सूचियों, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि संसद को हम अगर देखें तो संसद जो है मूल परिस्थितियों में, जैसा कि पहले हमने चर्चा की थी कि संसद जो है एक केंद्र सरकार की, केंद्र सरकार का एक अंग होता है संसद, जहाँ पर केंद्र के जितने भी सांसद लोग होते हैं वो बैठते हैं, सरकार का मंत्रिमंडल पूरा का पूरा संसद के अंदर उत्तरदायी होता है। और संसद जो है वो संघ सूची के विषय पर और समवर्ती, समवर्ती सूची के विषय पर कानून बना सकती है, संघ सूची और समवर्ती सूची। लेकिन राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार जो है वो राज्य का होता है। लेकिन यहाँ हम देख पा रहे हैं संसद जो है केंद्र शासित प्रदेशों के लिए तीनों सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तीनों सूचियों के विषय पर कानून बना सकती है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगली बात करें, संसद की इस शक्ति का विस्तार Pudhucherry, Delhi और जम्मू कश्मीर तक भी है, जबकि इनकी अपनी विधायिकाएं हैं। यहाँ पॉइंट बिल्कुल वेरी क्लियर कर लिया जाए कि जम्मू कश्मीर, Pudhucherry और Delhi तीनों की अपनी अपनी विधायिकाएं हैं। ये लोग अपनी विधायिकाओं के अंदर कानून बना सकते हैं, लेकिन फिर भी संसद इनके राज्य के विषयों पर भी कानून बना सकती है। हालांकि नॉर्मल कंडीशंस में राज्य के विषयों पर केंद्र द्वारा कानून नहीं बनाया जाता है। इसकी चर्चा हमने जब हमने विधेयक पढ़े थे कि विधेयक कितने प्रकार के होते हैं, उसमें बहुत डिटेल में इनकी चर्चा की है, आपको प्लेलिस्ट के अंदर टॉपिक मिल जाएगा विधेयक का। Pudhucherry विधानसभा राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर विधि बना सकती है। Pudhucherry विधानसभा जो है वो राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बना सकती है, जैसा कि नॉर्मल राज्य भी कर सकते हैं। Delhi भी राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बना सकती है, लेकिन यहाँ पर लोक व्यवस्था, पुलिस और भूमि को छोड़कर, मतलब लोक व्यवस्था के ऊपर कानून नहीं बना सकती, पुलिस को, पुलिस से संबंधित कोई कानून नहीं बनाया जा सकता Delhi में, और भूमि को छोड़कर बाकी जो विषय हैं राज्य सूची के, ये तीनों राज्य सूची के ही विषय हैं, लोक व्यवस्था, पुलिस और भूमि, लेकिन Delhi जो है इन पर कानून नहीं बना सकती है, वह समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। हालांकि Delhi के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा आगे की गई है। आगे चर्चा करते हैं, राष्ट्रपति जो हैं वो Andman और nicobar द्वीप समूह, Lakshdweep, dadra एवं nagar haveli, Daman एवं दीव, Jammu एवं kashmir तथा Laddakh में शांति, विकास व अच्छी सरकार के लिए नियम बना सकते हैं। मतलब ये सारे के सारे वो केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पर अपनी विधायिकाएँ नहीं हैं, यहाँ सीधे सीधे राष्ट्रपति का शासन जहाँ चलता है। यहाँ शांति व्यवस्था के लिए राष्ट्रपति द्वारा विधि मतलब कानून बनाए जा सकते हैं, बशर्ते वहाँ की विधानसभा जो है, Pudhucherry की भी बात यहाँ हो रही है, Pudhucherry के लिए भी राष्ट्रपति कानून बना सकते हैं, लेकिन वहाँ की विधानसभा जब विघटित हो गई हो, वहाँ की विधानसभा में जब भंग हो गई हो या विघटित हो गई हो उस कंडीशन में। आइए आगे चर्चा करें हम केंद्र शासित प्रदेशों के न्यायालयों के बारे में। ये पॉइंट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और अक्सर इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कौन से केंद्र शासित प्रदेश का कौन सा न्यायालय क्षेत्र है या फिर कौन से न्यायालय इनके जो हैं क्षेत्र में आते हैं। तो संसद किसी भी केंद्र शासित प्रदेशों में उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। उच्च न्यायालय यहाँ मतलब हाई कोर्ट की स्थापना की जा सकती है संसद के द्वारा। Delhi एकमात्र या उसे निकटवर्ती राज्य के उच्च न्यायालय के अधीन कर सकती है। मतलब संसद चाहे तो किसी भी केंद्र शासित प्रदेश के लिए अलग न्यायालय की स्थापना कर दे या फिर उसके निकट कोई राज्य हो उसके उस न्यायालय के अधीन इसको किया जा सकता है। और साथ ही साथ Delhi एकमात्र ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका स्वयं का उच्च न्यायालय 1966 से है। Delhi का अपना एक उच्च न्यायालय Delhi हाई कोर्ट है, सिर्फ इकलौता एक एकमात्र देश का ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है ये जिसका अपना न्यायालय है। अ, Delhi का तो अपना एक उच्च न्यायालय हाई कोर्ट है, लेकिन जो अदर केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, उनके अपने अपने न्यायालय नहीं है। तो वो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश किस न्यायालय के अधीन है, तो इसकी एक बार चर्चा करते हैं हम। तो Andman और nicobar द्वीप जो है Andman और nicobar द्वीप जो है वो कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन आता है। कोलकाता उच्च न्यायालय पश्चिम बंगाल के अंदर, तो Andman nicobar कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन। Chandigarh जो है वो पंजाब व हरियाणा उच्च न्यायालय के अधीन आता है। पंजाब व हरियाणा के उच्च न्यायालय जो है वो Chandigarh के अंदर ही स्थित हैं और उसी टेरिटरी के अंदर पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय जो है वो उसी के अंतर्गत Chandigarh भी आता है। Chandigarh का जो न्याय क्षेत्र है वो यही है। dadra एवं nagar haveli की बात करें और दमन और दीव जो है ये मुंबई उच्च न्यायालय से संबंधित हैं, इसके मुंबई उच्च न्यायालय के अधीन आते हैं dadra एवं nagar haveli और दमन एवं दीव। Lakshdweep जो है केरल उच्च न्यायालय के अधीन आता है। Pudhucherry जो है वो मद्रास उच्च न्यायालय के अधीन। Jammu एवं kashmir जो है वो Jammu एवं kashmir उच्च न्यायालय के अधीन आता है। मद्रास उच्च न्यायालय जो है, यहाँ हम बात करें तमिलनाडु की बात हो रही है यहाँ पर। Jammu एवं kashmir जो है Jammu एवं kashmir उच्च न्यायालय के अंतर्गत, और Laddakh जो है वो Jammu एवं kashmir उच्च न्यायालय के अलग। अब यहाँ एक बात ये ना सोची जाए कि Jammu एवं kashmir उच्च न्यायालय केंद्र शासित प्रदेश का न्यायालय नहीं, ऐसा नहीं है। इनको जो है केंद्र शासित प्रदेश के लिए जो न्यायालय पहले से ही था उन्हें, उन्हें बस इसका क्षेत्र दे दिया गया है। Jammu kashmir और Laddakh जो हैं ये दोनों ही Jammu एवं kashmir उच्च न्यायालय के अधीन आते हैं। आइए आगे चर्चा करें Delhi के लिए विशेष उपबंध के बारे में। Delhi भी एक केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन अन्य केंद्र शासित प्रदेशों से Delhi किस प्रकार से भिन्न है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में उनहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक में केंद्र शासित प्रदेश Delhi को विशेष हैसियत प्रदान की गई। कब की गई? उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ बानवे में हमने पढ़ा था अभी कि उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में Delhi आया था। उन्नीस सौ इक्यावन का जो उनहत्तरवां संविधान संशोधन था उसके द्वारा Delhi को विशेष हैसियत प्रदान की गई और इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi कर दिया गया और लेफ्टिनेंट गवर्नर को Delhi का प्रशासक नामित प्रशासक नामित किया गया। लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी के बारे में हम अक्सर पढ़ते हैं। सरकारों के बीच में अक्सर जो फिलहाल सरकार है Delhi के अंदर, उसका विवाद जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनसे अक्सर होता रहता है और अक्सर सुर्खियों में यहाँ के एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर रहते हैं। Delhi के लिए विधानसभा व मंत्रिमंडल का गठन किया गया। पूर्वी Delhi में, पूर्व में Delhi में महानगरीय परिषद और कार्यकारी परिषद हुआ करते थे। विधानसभा और विधानमंडल से पहले यहाँ पर जो है महानगरीय परिषद और कार्यकारी परिषद हुआ करते थे। विधानसभा की चर्चा बात करें तो विधानसभा की क्षमता सत्तर सदस्य निर्धारित की गई है। मतलब Delhi विधानसभा के अंदर सत्तर विधानसभा क्षेत्र होंगे और सत्तर विधानसभा के सदस्य आएंगे जो लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। Delhi के अंदर आम चुनाव होते हैं जिसमें कि विधानसभा के जो सदस्य हैं उनका चुनाव होता है, मतलब विधायकों का चुनाव Delhi के अंदर होता है। चुनाव भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है। मतलब जो हमारा भारत का निर्वाचन आयोग जो है राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा ये चुनाव नहीं कराए जाते हैं। हालांकि राज्यों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है, लेकिन Delhi का चुनाव जो है वो केंद्रीय निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है। विधानसभा को राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर विधि बनाने का अधिकार है।
जैसा कि अन्य नॉर्मल राज्य कर सकते हैं कि वो जो है राज्य सूची और समवर्ती सूची पर अपने हिसाब से नियम बना सकते हैं। लेकिन Delhi के अंदर जो है तीन विषय को छोड़कर, तीन विषय के पर जो राज्य सूची के तीन विषय हैं, इन पर Delhi सरकार के द्वारा या Delhi की विधानसभा के द्वारा कानून नहीं बनाए जा सकते। वो कौन कौन से हैं? वो है पहला लोक व्यवस्था, पुलिस तथा भूमि। इनको छोड़कर बाकी जो विषय हैं राज्य सूची के और समवर्ती सूची के, इन पर Delhi के विधानसभा द्वारा कानून बनाए जा सकते हैं। परंतु संसद द्वारा बनाई विधि, संसद द्वारा बनाया गया कोई कानून विधानसभा द्वारा बनाई गई विधि से अधिक प्रभावित होता है। यदि संसद उसी क्षेत्र, उसी विषय पर किस, किसी विषय पर जो है Delhi की विधानसभा द्वारा कोई कानून बनाया गया और संसद का, संसद ने भी उसी विषय पर कोई कानून बना दिया, तो Delhi की विधानसभा का कानून वहाँ प्रभावित ना होकर संसद का जो कानून होगा वो उस पर ज़्यादा प्रभावित हो जाएगा, ज़्यादा प्रभावी हो जाएगा। उम्मीद है Delhi के विशेष उपबंध के बारे में आपको समझ में आया हो। और आगे Delhi के ही विशेष उपबंध की चर्चा हम करें तो मंत्रिमंडल की संख्या विधानसभा की कुल संख्या का 10 प्रतिशत है। जब विधानसभा के सदस्यों की संख्या 70 है तो उसका 10 प्रतिशत हो जाता है सात, यानी कि सात जो है मंत्री Delhi के अंदर हो सकते हैं, एक मुख्यमंत्री और छह अन्य मंत्री, सात सात मंत्री ही हो सकते हैं। राष्ट्रपति मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है, ना कि उपराज्यपाल। मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है सीधे राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, Delhi के उपराज्यपाल के द्वारा नहीं की जाती है। अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है। मुख्यमंत्री द्वारा सलाह दी जाती है राष्ट्रपति को और राष्ट्रपति द्वारा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। मंत्रिमंडल मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में उपराज्यपाल द्वारा स्वविवेक से लिए गए निर्णय को छोड़कर बाकी सभी कार्यों में सहयोग व सहायता करते हैं। अब जो Delhi की जो विधानसभा है, यदि Delhi का जो राज्यपाल हैं Delhi के, वो अपने स्वविवेक से कोई निर्णय लेते हैं तो तो ठीक है, फिर तो उसमें जो है सहायता की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन स्वविवेक से लिए गए निर्णय अगर नहीं है, कोई बाकी उसके अलावा कोई ऐसा निर्णय है जो कि राज्यपाल के द्वारा अपने विवेक से इस्तेमाल, अपना विवेक इस्तेमाल ना करने के बाद ना करके लिया गया है, तो ऐसे में जो है विधानसभा के जितने भी मंत्री और मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल परिषद होगा वो इसमें सहयोग व सहायता करते हैं Delhi के जो उपराज्यपाल होते हैं, लेफ्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं उनकी। लेकिन मंत्रिमंडल में किसी मुद्दे पर टकराव होने पर राज्यपाल उसे राष्ट्रपति को भेज, राष्ट्रपति के पास मुद्दे को ट्रांसफ़र कर सकता है। उपराज्यपाल जो है राष्ट्रपति को सीधे किसी भी मुद्दे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं यदि कोई टकराव की स्थिति पैदा होती है तो। आगे चर्चा करें केंद्र शासित प्रदेशों के लिए सलाहकार समितियों के बारे में। ये भी प्रशासन से संबंधित ही एक बात है गृह मंत्रालय जो है, गृह मंत्रालय की सबसे ज़्यादा अधिक भूमिका होती है केंद्र शासित प्रदेशों में। गृह मंत्रालय संघीय क्षेत्रों में विधायी, वित्त एवं बजट सेवाएँ तथा उपराज्यपाल एवं प्रशासकों की नियुक्ति से संबंधित सभी मामलों के लिए नोडल एजेंसी है। राष्ट्रपति जब भी इन सब अधिकारियों की या इन सब सेवाओं की बात करेंगे तो उनको गृह मंत्रालय को वो बोलेंगे और गृह मंत्रालय एक ऐसी एजेंसी है जो ये सारे कार्य करने में राष्ट्रपति की मदद प्रदान करती है या फिर गृह मंत्रालय द्वारा ये सारे कार्य किए जाते हैं। सभी छह संघीय क्षेत्र जहाँ विधायिका नहीं है वहाँ गृह मंत्री सलाहकार समिति, गृह मंत्री सलाहकार समिति जिसको कि H M A C home ministers advisory committee या फिर प्रशासक सलाहकार समिति जिसको कि ए ए सी यानी कि एडमिनिस्ट्रेटर्स एडवाइजरी कमेटी बोला जाता है, उसका फोरम है। एच एम ए सी जो है उसकी बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री करते हैं। ये पॉइंट थोड़े से इंपॉर्टेंट यहाँ हो जाते हैं परीक्षा की दृष्टि से कि एच एम ए सी की बैठक कौन करता है, बैठक की अध्यक्षता तो केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा की जाती है और ए ए सी की बैठक की अध्यक्षता जो होती है उस क्षेत्र के प्रशासक जो होते हैं जो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं उनके द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति के द्वारा अध्यक्षता नहीं की जाती है ए ए सी की, बल्कि प्रशासक के द्वारा की जाती है। और एच एम ए सी जो है इसकी बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री होम मिनिस्टर के द्वारा की जाती है। उम्मीद है दोनों पॉइंट आपको समझ में आए होंगे। सांसद तथा स्थानीय निकायों के सदस्य इन समितियों के सदस्य होते हैं। सांसद, जितने भी सांसद होते हैं वो इन समितियों के सदस्य होते हैं और स्थानीय निकायों के सदस्यों से संबंध है कि जो जिला पंचायत हो गई या फिर नगर पंचायतें हो गई, इन सब के जो सदस्य होते हैं वो इनके सदस्य समितियों के सदस्य भी होते हैं। समिति इन क्षेत्रों के सामाजिक आर्थिक विकास से जुड़े सामान्य मुद्दों पर विचार करती है और उनको लागू करने का ये काम करती है। उम्मीद है आपको ये सेक्शन समझ में आया होगा। अगले कुछ और पॉइंट्स की अगर बात की जाए जो कि थोड़े से परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, तो इनकी अगर चर्चा करें तो पंजाब राज्य का राज्यपाल Chandigarh के प्रशासक होते हैं। पंजाब राज्य के जो राज्यपाल होंगे वो Chandigarh के प्रशासक के तौर पर होंगे, ऐसी व्यवस्था की गई है। Chandigarh जो है वो एक केंद्र शासित प्रदेश है और पंजाब एक पूर्ण राज्य है, तो पंजाब के जो राज्यपाल होंगे वो Chandigarh के प्रशासक होते हैं। दादरा एवं नगर हवेली के जो प्रशासक होते हैं वो दमन एवं दीव के भी प्रशासक होते हैं। हालांकि इन दोनों को अब एक ही केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया है। आगे चर्चा करें, राष्ट्रपति द्वारा किसी राज्य के राज्यपाल को उस राज्य से सटे केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। राष्ट्रपति जो हैं किसी राज्य के राज्यपाल को उसी राज्य से सटे हुए केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासक नियुक्त कर सकते हैं। जैसा कि हमने अभी देखा पंजाब राज्य जो है वो Chandigarh से बिल्कुल सटा हुआ है, तो पंजाब के जो गवर्नर हैं वही Chandigarh के गवर्नर या प्रशासक होते हैं। केंद्र शासित प्रदेश के लिए उसकी शक्तियां मंत्रिपरिषद से स्वतंत्र होती हैं। जब राज्यपाल जो है सिर्फ संबंधित राज्य तक ही उसकी मंत्रिपरिषद उसके कामों में हस्तक्षेप कर सकता है, और जब राज्यपाल जो हैं किसी केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक के तौर पर भूमिका निभाएंगे तो वो मंत्री मंत्रिपरिषद जो होता है उससे उनकी शक्तियां पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाती हैं केंद्र शासित प्रदेश के मामले में। केंद्र शासित प्रदेश के लिए स्वतंत्र होंगे वो और राज्य के लिए मंत्रिपरिषद जो है वो भी उनके सब साथ काम करेगा और सलाह आदि दे सकता है। उम्मीद है आपको केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित पूरी संपूर्ण जानकारी समझ में आई हो। इस ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये कैसा लगा। अपने दोस्तों के साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि ज्ञान का प्रचार प्रसार हो सके। और साथ ही साथ आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।